अस्सलाम वालेकुम। Urethral Injuries लास्ट में हमने डिस्कस किया था, वो MCQs के लिए भी हैं और UQs के लिए भी हैं। तो Urethral Injuries में भी discussed about anterior and posterior urethral injuries and etcetera and management हमने देखी थी। Now we going to discuss about its UQs। देखें, a 28 years old male labourer जो है वो आपके पास आया इमरजेंसी में और वो कह रहा है कि मेरा यूरिन पास नहीं हो रहा। आफ्टर कब कि उसको जो है ना एक चोट लग गई थी उसकी वजह से। अब हमने जब एग्जामिनेशन की तो हमें सुप्रा प्यूबिक रीजन में जो है ग्लोबुलर स्वेलिंग मिली और ब्रूजिंग मिली और हमें एविडेंस मिला ब्लड का on the tip of external urinary meatus. तो ये जो तीन चीज़ें होती हैं ये आपको किस में मिलती हैं? This shows the urethral injuries, okay, कि सुप्राप्यूबिक रीजन में ब्रूजिंग है पेरिनियम में और एविडेंस है blood on the tip of external urinary meatus. तो एक्सटर्नल यूरिनरी मेटस पे टिप पे ऊपर ब्लड है, सुप्राप्यूबिक रीजन पे ब्रूजिंग के साइंस भी हैं। तो this shows the urethral injury. और मैनेजमेंट इसकी हम कैसे करेंगे? सबसे पहले ATLS guideline के मुताबिक जो उसको एडमिट करेंगे, सारा कुछ आईवी लाइन पास करेंगे, फ्लूइड रिससिटेशन करेंगे, आईओपी चार्टिंग करेंगे, वाइटल्स मॉनिटरिंग करेंगे, इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस मेंटेन करेंगे। उसका जो ब्लड लॉस हुआ है उसके लिए हम जो है उसकी क्रॉस मैचिंग करेंगे, ब्लड सैंपल उसका लेंगे, उसको जो है ब्लड देंगे, आईवी एंटीबायोटिक्स उसको स्टार्ट करवाएंगे, प्रोफिलैक्सिस करेंगे डीप वेनस थ्रोम्बोसिस का विद कंप्रेशन स्टॉकिंग्स। उसके बाद स्पेसिफिक मैनेजमेंट के जो है वो मैंने आपको बताई थी कि आपने देखना है, वेट करना है कि वो जो है ना उसने वॉइड किया या नहीं किया। अगर वॉइड कर लिया है तो ठीक है, अगर नहीं किया तो फिर you will go for catheterization. Catheterization जो है वो आप करते हो। अगर कैथेटराइजेशन जो है वो नहीं है तो फिर आप जो है वो ब्लैडर को देखते हो पैल्पेबल है या नहीं। अगर पैल्पेबल होता है तो सुप्राप्यूबिक सिस्टोस्टमी करते हो, अगर पैल्पेबल नहीं होता तो फिर आप जो है उसकी जो है वो ब्लैडर को रिपेयर करने के लिए ओपन सर्जरी करते हो। अगर उसकी जो है वो ब्लैडर जो है अगर उसकी कैथेटराइजेशन हम नहीं कर सकते, अच्छा फिर हम क्या करते हैं कि उसकी फर्दर हम क्या करते हैं कि उसकी जो है वो स्कोपी करते हैं सारी सिस्टोयूरेथ्रोस्कोपी और फिर उसको फॉलो अप पे रखते हैं। अगर ब्लैडर जो है उसकी कैथेटराइजेशन हम नहीं कर सकते तो फिर हम सिस्टोस्कोपी पास करेंगे और उसकी कैथेटराइजेशन करेंगे, ठीक है। और जो भी हीमाटोमा होगा उसको ड्रेन करेंगे, मिड लाइन जो वूंड होगी उसको पैक करेंगे, यूरिथ्रल रिकंस्ट्रक्शन करेंगे, ठीक है। उसमें हम यूरेथ्रोस्टोमी कर सकते हैं, वो हम आगे पढ़ेंगे Urethral Strictures के केस में जो परफॉर्म वगैरह की जाती हैं। और फिर जो है उसको एंटीबायोटिक्स देंगे दो हफ्ते के लिए और कैथेटर उसका जो है वो चार हफ्ते के बाद रिमूव करेंगे और सुप्राप्यूबिक कैथेटर उसका रिमूव करेंगे और फिर उसको जो है वो यूरिथ्रल कैथेटर जो है वो ड्रेनेज के लिए रख देंगे। फिर उसको जो है सर्जरी के बाद जो है उसको मोबिलाइज़ करेंगे और उसकी जो है डाइट जो है उसका ख्याल रखेंगे और डिस्चार्ज कर देंगे, ठीक है। अच्छा, फिर कॉम्प्लिकेशंस इसकी क्या आ सकती हैं?
कॉम्प्लिकेशंस जो हैं अगर इन्होंने आके पूछी हुई हैं मेरे ख्याल से, तो उस केस में आप कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकती हैं, रिकरेंट होता है, हो सकता है, यूरिथ्रल स्ट्रक्चर्स बन सकते हैं और यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस हो सकती है और इम्पोटेंसी हो सकती है, ठीक है। अब नेक्स्ट वाला देखें, ये वाला भी thirty one years old male present surgical emergency और उसने बताया कि फॉल हुआ था उसका on the manhole cover with the bleeding. अब देखें ब्लीडिंग है उसको यूरिथ्रल मेटस से आ रही है, पेरिनियल हेमाटोमा है और यूरिनरी रिटेंशन है। ये तीन चीज़ें आपने किस में देखी थी वैसे यूरिथ्रल रप्चर के अंदर जो है वो हमारा बल्बर था ना, सॉरी एंटीरियर यूरिथ्रा जो है हमारा, हाँ बल्बर यूरिथ्रा का इंजरी थी, उसमें हमने देखी थी कि मैन होल के ऊपर जो है वो जब गिरता है तो फिर होता है, तो यूरिथ्रल रप्चर हुआ। इन्वेस्टिगेशन आप क्या करवाएंगे, C B C, L F Ts, P T, A P T T, blood grouping करेंगे, एक्सरे, ए के यू बी करेंगे, अल्ट्रासाउंड करेंगे पेल्विस का और के U B, C T scan करेंगे, रेट्रोग्रेड सिस्टोग्राफी करेंगे, आई वी यूरोग्राम करेंगे, लेप्रोस्कोपी के लिए अप्रोच करेंगे और मैनेजमेंट मैंने आपको पहले बता दी है। अब ये वाला जो क्वेश्चन है, young man of thirty five years emergency में आया, हिस्ट्री उसकी इंजरी की है पेरिनियम के ऊपर, पेरिनियल हेमाटोमा है। और देखें अगेन मेन चीज़ क्या है यूरिथ्रल इंजरीज में, bleeding from external urinary meatus, इसका मतलब यूरिथ्रल रप्चर है। ट्रीटमेंट हम डिस्कस कर चुके हैं। फिर सेवेंटी ईयर्स ओल्ड बॉय जो है वो भी गिरा है मैन होल कवर जो है उसके ऊपर और present emergency ward one hour later with retention of urine उसको हो रहा है, पेनफुल पेरियनल स्वेलिंग है और फिर again bleeding from external urinary meatus. तो एक्सटर्नल यूरिनरी मेटस पे जब भी होगी तो यूरिथ्रल रप्चर होगा और ट्रीटमेंट हम इसका डिस्कस कर चुके हैं। So these were the S Qs from the urethral injuries. अब हम यूरिथ्रल स्ट्रक्चर्स के एस क्यूज़ को देखेंगे। तो देखें यूरिथ्रल स्ट्रक्चर्स के, के सबसे पहले जो है कि थर्टी ईयर्स ओल्ड मैन है जो डिफ़िकल्टी पासिंग यूरिन के साथ आ रहा है कि जो है ना चार महीने से उसका यूरिन जो है वो डिफ़िकल्ट से पास होता है और थिन स्ट्रीम है और स्ट्रेनिंग जो है ना उसको करनी पड़ती है। फिर देखें कॉजेज़ उन्होंने पूछे हुए हैं स्ट्रक्चर्स के और आप उसको कंफर्म कैसे करोगे, ट्रीट कैसे करोगे। फिर देखें कि थिन स्ट्रीम ऑफ मिक्चुरेशन की कंप्लेंट है उसको छः महीने से, उसको हिस्ट्री है यूरिथ्रल डिस्चार्ज की, ठीक है। So this is important point कि पेशेंट को हिस्ट्री होगी किसी भी इन्फेक्शन की, ठीक है, कि उसको आठ महीने से जो है यूरिथ्रल डिस्चार्ज होता था और उसने उसका कोई ट्रीटमेंट नहीं लिया। देखिए ज़रा इन्फ्लेमेशन बढ़ती गई बढ़ती गई, उसने वहाँ पे फाइब्रोसिस करवा दी क्रॉनिकली और वहाँ पे यूरिथ्रल स्ट्रक्चर बन गया। तो अब जो है हम उसको ट्रीट करने लगे हैं, ये डायग्नोज करेंगे, इन्वेस्टिगेशन और ट्रीट करेंगे। तो इस टॉपिक को हम डिस्कस करते हैं। So what is urethral stricture? Stricture का मतलब क्या होता है, कोई भी चीज़ जो है वो पतली हो गई, नैरो हो गई है, तो narrowing of the urethra is known as urethral stricture.
अब स्ट्रक्चर जो होता है इसका ये होता है कि ये डिज़ीज़ तो हो जाती है, लेकिन जब इसका ट्रीटमेंट करते हैं किसी भी फॉर्म का तो वो दोबारा से हो जाती है, रिकरेंस इसकी बहुत ज़्यादा है। और एक दफ़ा कहते हैं कि एक दफ़ा Urethral Stricture हो जाए ना तो उसको हम दोबारा से क्योर नहीं कर सकते, मतलब नेवर बी क्योर्ड। क्यों? क्योंकि वो हम जो भी टेक्निक परफॉर्म करेंगे, क्योंकि वहाँ पे इन्फ्लेमेशन है, क्रोनिक फाइब्रोसिस हुई हुई है, वो दोबारा हो जाएगा, रिकरेंस होगी, तो रिकरेंस इसकी बहुत है। तो इस वजह से prevention is important here. Types इसकी क्या होती हैं कि ट्रॉमा के बाद हो सकता है, ट्रॉमा के बाद, इन्फ्लेमेशन के बाद, लाइक पोस्ट गोनोकोकल, जैसे आपने सिनेरियो में भी देखा, इंस्ट्रूमेंट कोई अंदर हमने घुसाया था, कोई कैथेटर घुसाया था, कोई एंडोस्कोपी की थी, उसके बाद वहाँ पे इन्फ्लेमेशन हो गई and led to fibrosis. Post operative हो सकता है, लाइक हमने प्रोस्टेक्टमी की थी वहाँ पे हमने। तो देखें इन सब के केसेस में, ट्रॉमा के केस में, इन्फ्लेमेशन के केस में, इंस्ट्रूमेंटेशन के केस में, सर्जरी के केस में, सबके केस में हो क्या रहा है, अल्टीमेटली इन्फ्लेमेशन हो रही है। इन्फ्लेमेशन एक्यूट हो रही है और बाद में वो क्रॉनिक हो जाएगी और क्रॉनिक की वजह से वहाँ पे स्कारिंग हो जाएगी, ठीक है। वो स्कारिंग जो होगी वो यूरिथ्रा को बिल्कुल कंस्ट्रिक्ट कर देगी, यूरिथ्रा बंद हो जाएगा, ठीक है। तो पैथोफिजियोलॉजी में यही है कि जब भी जो है वो इंजरी होगी, इन्फ्लेमेशन होगी यूरोथीलियम की, वहाँ पे स्कारिंग हो जाएगी, तो ये हमारा Urethral Stricture बन जाएगा। ऑब्वियसली जब Urethral Stricture होगा तो क्या होगा क्लिनिकल फीचर्स में, ब्लैडर और फ्लो ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगी, क्योंकि यूरिथ्रा में से ही सारा फ्लो होना था ना ब्लैडर का यूरिन, तो वो बाहर आ ही नहीं सकेगा, तो ऊपर ही रह जाएगा सारा। तो पेशेंट जो है वो बहुत ज़ोर लगाएगा, स्ट्रेनिंग करेगा, उसकी जो अगर ज़ोर लगाएगा तो उसकी जो स्ट्रीम निकलेगी वो नैरो सी होगी, ड्रिबल हो जाएगा, यूरिन छोटे छोटे कतरों की फॉर्म में आ रहा होगा, फ्रीक्वेंसी ज़्यादा हो जाएगी। तो ये सारी चीज़ें। अब ये जो है पेशेंट इनके साथ आएगा, आपने जो है वो हिस्ट्री लेके आएगा इन्फेक्शन की या किसी ट्रॉमा की या सर्जरी की या इस तरह की हिस्ट्री आपने ले लेनी है, ठीक है। और ये क्लिनिकल फ़ीचर्स नोट कर लेने हैं। फिर आपने क्या करना है, आपने उसकी पीनिस जो है उसकी अंडर सरफेस को पैल्पेट करना है। जब उसको पैल्पेट करोगे तो आपको वो हार्ड फील होगा, ठीक है, हार्ड फील होगा, उससे पता चलेगा कि यहाँ पे एक्चुअली जो अंदर पीनिस के यूरिथ्रा पड़ा हुआ है, पिनेल पिनाइल यूरिथ्रा है, उसकी क्या हो गई है, फाइब्रोसिस हो गई है, ठीक है। तो ये हार्डनेस आपको फील होगी ऑन एग्जामिनेशन। सो देखिए अब हमने इसके जो है वो इन्वेस्टिगेशंस क्या करवाएंगे हम इसमें, ऑब्वियसली वो C B C S R C reactive protein तो चलते रहेंगे to rule out the infection, और इसके अलावा जो है हम यूरिन के कल्चर करवा लेंगे। हाँ, इसके अलावा जो है ना इसका मसला क्या होता है, देखिए अगर जो है वो यूरिन बाहर नहीं निकलेगा तो आपको पता है उसकी कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकती हैं कि वो यूरिन रिटेंशन हो जाएगी, और इसके अलावा हाइड्रोयूरेटर्स कॉज करेगा, हाइड्रोनेफ्रोसिस कॉज करेगा, पेन कॉज करेगा, रीनल फेलियर कॉज कर सकता है। तो इस सबको हमने रीनल रीनल फंक्शंस करवाने होते हैं, तो हम आर एफ टीज़ करवाएंगे, यूरिन कल्चर करवाएंगे टू रूल आउट द जो हमने पढ़ा था इन्फ्लेमेशन, गोनोकोकल कॉजेज़ वगैरह, ठीक है। उसके बाद हमारी जो टेक्निक होती है this is यूरिथ्रो, एक होता है स्कोप और एक होता है ग्राम, ठीक है। हमने क्या करना होता है, हमने जो है वो फ्लेक्सिबल या रिजिड जो है यूरिथ्रोस्कोपी करनी होती है, यूरिथ्रोग्राफी करनी होती है। इसमें हम क्या करते हैं, जो एक्सटर्नल मेटस होता है ना, उसके थ्रू हम कंट्रास्ट डालते हैं अंदर और फिर हम उसकी पिक्चर ले लेते हैं, एक्सरे ले लेते हैं, ठीक है, as you can see here. तो उसमें जो है ना, जहाँ पे कंट्रास्ट जो है जिस जगह पे जाकर रुक जाएगा ना, कि यहाँ पे उसका फिलिंग डिफेक्ट आ जाएगा, उससे हमें पता चल जाएगा कि यहाँ पे स्ट्रक्चर बना हुआ है। तो यूरिथ्रोस्कोपी हो गई, यूरिथ्रोग्राफी हो गई। यूरिथ्रोस्कोपी मतलब कि वो जो चीज़ हमने अंदर डाली है, कंट्रास्ट इंजेक्ट किया है, स्कोप के थ्रू उसको व्यू किया है, और यूरिथ्रोग्राफी मतलब कि वो जो हमने ग्राफ ले लिया, उसकी जो पिक्चर आपको सामने नज़र आ रही है वो ले लिया है। तो this is the diagnostic test for that. बाकी आपके जो है वो यूरिथ्रो जो है यूरिथ्रोसिस्टोस्कोपी है, यूरिथ्रोग्राफी है, यूरिथ्रो सिस्टो यूरिथ्रोग्राफी है, या यूरिन कल्चर है, आर एफ टीज़ वगैरह है, यूरोफ्लोमेट्री है, वो जो है ना आपके चलते रहते हैं साथ साथ C C B C L, R F Ts और ये सारी चीज़ चीज़ें, ठीक है। तो देखिए Urethral Stricture की वजह से क्या होगा, यूरिथ्रा के अंदर क्या मसला हो सकता है, वहाँ पे यूरिन जो है उसकी रिटेंशन होगी तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, इन्फेक्शन हो जाएगा, ठीक है। वहाँ पे जब इन्फेक्शन होता रहेगा तो पेरी यूरिथ्रल एब्सेस बन सकती है, इसी तरह डाइवर्टिकुलम बन सकता है क्योंकि उसकी वॉल वीक हो जाएगी। फिर वहाँ पे जो है वो क्या हो सकता है, यूरिथ्रल फिस्टुला बन सकता है। इसके अलावा जो है अगर वहाँ पे वो ऑब्स्ट्रक्शन है, ऊपर स्टोन्स बन सकते हैं। ब्लैडर के अंदर क्या हो सकता है, ब्लैडर की हाइपरट्रॉफी और डाइवर्टिकुलम हो जाएगा। बायलेटरल हाइड्रोनेफ्रोसिस होगी, क्यों? क्योंकि यूरिथ्रा है ना, यूरिथ्रा की यूरिथ्रा बंद है, तो आपको पता है कि जब भी यूरिथ्रा बंद होगा तो दोनों किडनीज़ में हाइड्रोनेफ्रोसिस होगी। हम हाइड्रोनेफ्रोसिस के टॉपिक में पढ़ चुके हैं और ये सब कुछ मसला होगा, ठीक है। अब ट्रीटमेंट इसका क्या होगा, देखें किसी भी जगह पे ऑब्स्ट्रक्शन होती है, उसको खोलने के लिए हम क्या करेंगे, उस रास्ते को खोलने के लिए हम वहाँ पे कोई डायलेटेशन की चीज़ें भेजेंगे, उसको डायलेट करने की कोशिश करेंगे। तो डायलेटेशन जो है, फोर्सफुल डायलेटेशन जो है वो हम इसमें नहीं करते क्योंकि उसकी वजह से एक फॉल्स पैसेज बन सकता है। हमें बहुत ही एक्सपीरियंस्ड हैंड्स चाहिए होते हैं इसकी डायलेटेशन के लिए, और हमारे पास डिफरेंट जो हैं चीज़ें होती हैं जिसके थ्रू हमने उसको डायलेट करना होता है स्ट्रक्चर को। कौन कौन सी, एक बोगी होती है, एक जो है साउंड होता है और एक कैथेटर होता है, ठीक है। गन इलास्टिक बोगी होती है, ग्रेजुएटेड मेटालिक यूरिथ्रल साउंड्स होते हैं, साउंड्स होते हैं, और इसके अलावा सेल्फ डायलेटेशन हम कर सकते हैं नेलेटन कैथेटर के थ्रू। एक साइड पे आपको दिखाए हुए मेटालिक साउंड होता है, ग्रेजुएटेड होता है। देखें जहाँ पे स्ट्रक्चर बना हुआ है वहाँ पे हम इंसर्ट करेंगे, ये स्ट्रक्चर बना हुआ है ना, यहाँ पे हम इंसर्ट करेंगे उसको गाइड वायर के थ्रू। पहले गाइड वायर डालेंगे, फिर उसको डालेंगे और वहाँ पे जाके उसको जो है ना बैलून की तरह फुलाएंगे, तो वो जो जगह स्ट्रक्चर की होगी वो खुल जाएगी। तो ये हमारा होता है मेटालिक साउंड जो हम यूज़ करते हैं, ग्रेजुएटेड मेटालिक यूरिथ्रल साउंड होता है। और इसके अलावा ये वाला होता है, इसको हम बोगी कहते हैं, गन इलास्टिक बोगी होती है, ये हम यूज़ कर सकते हैं। या तीसरा एक जो है वो कैथेटर होता है ना, उसके थ्रू कर सकते हैं। तो ये होते हैं चीज़ें। ये इन्वेस्टिगेशंस के लिए जो हम यूरिथ्रोस यूरिथ्रोस्कोपी करते हैं ना, ये वो है यूरिथ्रोस्कोपी, ठीक है। नीचे से हम ऊपर डालते हैं, उसको व्यू करते हैं और फिर जो है हम ग्राफी कर लेते हैं। ग्राफी में क्या है कि वो पूरा उसको एक्सरे लेके देखिए यहाँ पे जाके जो है ना वो डाई जो है कंट्रास्ट वो जाके अटक गया है, तो पता चलेगा जी यहाँ पे स्ट्रक्चर हुई हुई है। तो ये हमारी डायग्नोस्टिक होती है।
देन इसके अलावा डायलिटेशन जो है वो हमने बताया किस तरह से हम डायलेट करेंगे। दूसरा हमारा एक प्रोसीजर होता है जिसको हम कहते हैं यूरिथरोटोमी, ठीक है। यूरिथ्रोटोमी के नाम से आपको पता चल रहा है कि आपने वहाँ पे ना कोई काटना है किसी चीज़ को, ठीक है। तो काटने के लिए आपको क्या ज़रूरत है, एक नाइफ़ की ज़रूरत है, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करते हो कि पेशेंट की एक पोजीशन सेट करते हो कि जिसमें उसने लेटना होता है। उसके बाद जो है हम क्या करते हैं कि सबसे पहले ना सिस्टोस्कोप डालते हैं। सिस्टोस्कोप से हम जो सारे स्ट्रक्चर्स को व्यू करते हैं, यूरिथ्रा जो स्ट्रक्चर होता है वो हमें नज़र आ जाता है कि हाँ यहाँ पे स्ट्रक्चर है, इस स्ट्रक्चर को हमने रिमूव करना है। फिर हम क्या डालते हैं, ये हमारा यूरिथ्रोटोम होता है, इसको हम अंदर डालते हैं, ठीक है, सर्जिकल नाइफ़ के थ्रू यूरिथ्रा के अंदर। यूरिथ्रा के अंदर जब वो चला जाता है, नाइफ़ सी होती है, तो वो नाइफ़ क्या करती है कि उस स्ट्रक्चर को जो है ना क्या करती है, काटती है, ठीक है। सो यूरिथ्रोटोम होता है और उसके साथ एक नाइफ़ होती है, यूरिथ्रोटोम नाइफ़, ठीक है, वो हमारी होती है और उसके थ्रू हम उसको जगह को काट देते हैं। फिर हम क्या करते हैं, क्योंकि इस काटी हुई जगह को, जैसे हमें आपको याद है जे जे स्टंट डालते होते थे कि वो दोबारा से ना हो, बंद हो जाए, तो उसके लिए फिर हम वहाँ पे कैथेटर पास कर देते हैं। वो कैथेटर जो है उसका बैलून कैथेटर होता है, वो जाके उस जगह पे ना कुछ दस दिन के लिए ऐसे खुला रहता है उस जगह पे जाके, तो वो दोबारा से जो है ना नहीं बंद हो, तो दस दिन के लिए हम जो है वो फॉलिस कैथेटर पास कर देते हैं, उसके बैलून इन्फ्लेट कर देते हैं ताकि वो हील भी हो जाए और सात से दस दिन के लिए अंदर अंदर जो है ना वो दोबारा से बंद भी ना हो जाए, ठीक है। तो ये वाला प्रोसीजर होता है। So this is optical internal urethrotomy, ठीक है। तो सिस्टोस्कोप डाला, उसके बाद यूरिथ्रोटोम डाला, उसे हमने काटा सारे टिश्यू को जो स्ट्रक्चर बना हुआ था, और फिर हमने जो है उसको फोलिस कैथेटर उसमें पास कर दिया, जो जो बैलून की तरह उसको इन्फ्लेट करेगा और दस दिन के लिए अंदर रहेगा और पेटेंट रखेगा उस जगह को। इसके अलावा जो है यूरिथ्रोप्लास्टी होती है। देखें यूरिथ्रोप्लास्टी में ये हमारा यूरिथ्रा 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 था और उसकी यहाँ पे स्ट्रक्चर बनी हुई थी, ठीक है। तो हमने क्या किया कि इसके ये वाले स्ट्रक्चर पार्ट को हमने रिमूव कर दिया और ये दो बाकी दोनों पार्ट्स हैं, इन दोनों को एंड टू एंड एनास्टोमोसिस कर दिया। तो क्या होता है यूरिथ्रोप्लास्टी में कि फाइब्रोस्ड जो सेगमेंट होता है यूरिथ्रा का, उसको हम एक्साइज करते हैं और free end to end anastomosis कर देते हैं, तो ये हमारा होता है। तो इसके अलावा हम कभी अब डिफेक्ट बहुत ज़्यादा हो तो फिर हम वहाँ पे ग्राफ्ट भी प्लेस कर सकते हैं, like buccal mucosal graft from the oral cavity, और फिर ये मतलब यूरिथ्रोप्लास्टी हम करते हैं। तो तीन टेक्निक्स होती हैं हमारी Urethral Stricture के लिए। एक डायलिटेशन होती है, दूसरी यूरिथ्रोटोमी होती है जिसमें हमने काटना होता है एक्सेसिव टिश्यू को, और यूरिथ्रोप्लास्टी होती है जिसमें हमने एंड टू एंड एनास्टोमोसिस करनी होती है after cutting the fibrosed segment. So इसका देखें आंसर्स देख लेते हैं इसके।
डायग्नोसिस इसका क्या होगा? Urethral stricture कॉज क्या है? पर नज़र आ रहा है कि पोस्ट गोनोकोकल इन्फेक्शन की वजह से जो यूरेथ्राइटिस हुआ हुआ था उसकी वजह से हुआ है। इन्वेस्टिगेशन आपकी क्या है? C B C, E S R, L F Ts, R F Ts, P T, A P T T, urethroscopy, urethrography, जिसमें कंट्रास्ट इंड्यूस करेंगे और एक्सरे लेंगे। फिर सिस्टो यूरिथ्रोस्कोपी होती है, यूरिन कंप्लीट एग्जामिनेशन होता है, यूरिनरी एंड ब्लड कल्चर होता है, ये मेन होते हैं, बाकी यही चलते हैं। उसके बाद ट्रीटमेंट क्या होता है? Treatment we have three options. एक आता है dilatation by gum elastic bougies, metallic sound या फिर कैथेटर। और फिर ऑप्टिकल इंटरनल यूरिथ्रोटोमी होती है जिसमें हम स्ट्रक्चर वो सब यूरिथ्रोटोम डालते हैं, उसको काटते हैं। और यूरिथ्रोप्लास्टी होती है जिसमें फाइब्रोस सेगमेंट को हम जो है वो एक्साइज करते हैं और एंड टू एंड एनास्टोमोसिस कर देते हैं, ठीक है, ऑफ the urethra. और फिर ग्राफ्ट हम प्लेस करते हैं बकल म्यूकोसा अगर डिफेक्ट जो है वो ज़्यादा है। ये थर्टी ईयर्स वाला देख लें, इसमें भी जो है urethral stricture is an answer, is the answer और कंफर्मेशन ऑफ डायग्नोसिस मैंने आपको बता दिया है, ट्रीटमेंट भी मैंने आपको बता दिया, सेम क्वेश्चन है। बाकी आपके कॉजेज़ हैं, कॉजेज़ जो हैं वो, वो आपने लिखते हैं ट्रॉमा की वजह से, इन्फ्लेमेशन की वजह से, पोस्ट सर्जिकल हो सकता है या जो है वो पोस्ट सर्जिकल हो सकता है या इंस्ट्रूमेंटेशन की वजह से। ट्रॉमा में पेल्विक फ्रैक्चर है, इन्फ्लेमेशन में post gonococcal for example, instrumentation में कैथेटर या एंडोस्कोपी करते हुए, पोस्ट ऑपरेटिव में ओपन प्रोस्टेटेक्टमी और एम्पुटेशन ऑफ पेनिस की वजह से। So this is all about urethral strictures. Next we have some definition से हम डिस्कस करेंगे और नेक्स्ट से हम जो है वो सरकमसीजन का पढ़ेंगे। सरकमसीजन जो होती है ना वो हम खतना जिसको कहते हैं वो हम परफॉर्म करते हैं ना, तो उसके लिए कुछ टर्म्स हैं वो आपको आनी चाहिए। Phimosis जो है ये क्या होता है कि जो ग्लैंस होता है ना, जो पीनिस होता है, पेनिस होता है, पेनिस जो है उसके उसके ऊपर ना एक ग्लैंस होता है, ठीक है, पेनिस का एक ग्लैंस होता है, उसके ऊपर प्रेप्यूज होती है, ठीक है। तो जो है अगर ग्लैंस जो है उसके ऊपर जो प्रेप्यूस होती है उसको हम रिट्रैक्ट नहीं कर सकते तो उसको कहते हैं Phimosis. अब वो क्यों होती है, क्यों हम प्रेप्यूस को ग्लैंड से सेपरेट नहीं कर सकते, उसकी कॉज क्या होती है, या तो वो कंजेनिटली ऐसे होता है या उनकी जो इन्फ्लेमेशन हो जाती है। अगर ग्लैंड्स की इन्फ्लेमेशन होती है उसके लिए जो टर्म यूज़ होती है that is बैलेनाइटिस, और अगर प्रेप्यूस की इन्फ्लेमेशन होती है तो उसके लिए जो टर्म यूज़ होती है that is पोस्थाइट पोस्थाइटिस। तो सोचने वाली बात है कि अगर इनकी इन्फ्लेमेशन हो जाएगी तो ऑब्वियसली वहाँ पे वो फाइब्रोसिस टाइप हो जाएगी, जिसकी वजह से प्रेप्यूस जो है वो ग्लैंड्स के ऊपर जो है वो हम उसको रिट्रैक्ट नहीं कर सकेंगे। So this is known as phimosis. Paraphimosis जो है इसमें क्या होता है कि जो ग्लैंड्स होता है ना उसके ऊपर प्रेप्यूस होती है, तो यहाँ पे करके ना एक कंस्ट्रिक्शन होती है, ठीक है, जिसको हम कहते हैं कोरोना, ठीक है, कोरोना। तो जो है जब क्या होता है कि प्रॉक्सिमल टू कोरोना जो है कंस्ट्रक्शन एक रिंग बन जाती है, ठीक है, एक रिंग सी बन जाती है और रिंग लाइक ना रिंग सी बन जाती है कंस्ट्रक्शन प्रॉक्सिमल टू कोरोना। उसकी वजह से क्या होता है, जो ग्लैंस होता है वो स्वेल स्वेल कर जाता है, एडिमेटस हो जाता है, बहुत ज़्यादा सीवियर और सीवियर पेन के साथ होता है और टेंडर होता है, ठीक है। और ऑब्वियसली वो कंस्ट्रक्शन बनेगी तो वो क्या करेगी, ब्लड सप्लाई जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ करेगी, जिसकी वजह से ग्लैंस जो है वो नेक्रोस भी हो सकता है, गैंग्रीनस भी हो सकता है। तो मतलब वहाँ पे सिंपली आपने याद रखना है कि वो ना जो है क्या होता है, बिल्कुल कंस्ट्रक्शन रिंग बन जाती है प्रॉक्सिमल टू कोरोना। तो अब क्या होगा, उस कंस्ट्रक्शन रिंग की वजह से जो फोरस्किन होगी, ठीक है, अगर उसको हम रिट्रैक्ट करेंगे तो वो नॉर्मल अपनी पोजीशन पे वापस नहीं आएगी, ठीक है। Once retracted over the glans can not be replaced back in its normal position. तो ये जो फोरस्किन होती है जो अपनी पोजीशन पे वापस नहीं आ सकती, क्यों? क्योंकि उस रिंग की वजह से जो वहाँ पे बन गई है। This is known as paraphimosis. तो इसका ट्रीटमेंट लिखा हुआ है कि हमने उसकी आइस पैक अप्लाई करनी है एडिमा ख़त्म करने के लिए, स्वेलिंग के लिए हमने हाइलुरोनिडेज और सलाइन देनी है। तो ये चीज़ आ जाती है पैराफिमोसिस के लिए, टर्म का पता होना चाहिए बस। फिर आता है Balanoposthitis, ये हम पढ़ चुके हैं कि बैलेनाइटिस जो है it is inflammation of glans, ठीक है, और posthitis is is actually the inflammation of prepuce. तो इन कंडीशंस को हम ट्रीट करने के लिए जो है इनकी इन्फ्लेमेशन को हम एंटीबायोटिक्स देते हैं, लोकल हाइजीन मेंटेन करते हैं और सर्कमसीजन करते हैं। अब जो पेरोनी डिजीज़ है, पैरापिज्म है और सर्कमसीजन है, हम नेक्स्ट पार्ट से करते हैं।